हलो फ्रेंड्स आयम रचना वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल तुड़े वी केंड डिस्कॉस दा टॉपिक यूज ओफ आइएंजी आइएंजी को हम और क्या कह सकते हैं जिरन फॉर्म फिलप्स में आइएंजी कहां यूज होगा उसकी ये टिप्स हैं जो हम आज डिस्कॉस करेंगे टिप्स कहलो इसको रूल्स कहलो ट्रिक कहलो कुछ भी कह सकते हो ऐसी हैं जो आप लर्न करके रखोगे तो अगर आपको दिखता है तो वो फिल कर सकते हो अगर किसी संटेंस में आ जाते हैं और उसके बाद फिलप्स है तो क्या आएगा आएंजी लगता है उसके पाद इससे रिलेटीड कुछ संटेंस हैं जो मैं ये टिप्स बताने के बाद वो डिस्कॉस करेंगे नमबर टू ये साइन होगा तो भी क्या लगेगा आएंजी ओके नमबर त्री नो नोट फिलप्स से पहले हो तो उसके बाद भी आएंजी लगेगा means किसी संटेंस में नो आ गया और उसके बाद फिलप आ गया तो आएंजी वाला वर्ड लगेगा नमबर फॉर see I can't help I could not help it is no use के बाद क्या आ गया है यह चुछुटे संटेंसिज ही हैं कॉमा डालके मैंने दे दिया हैं यह लगलग संटेंसिज हैं this is for you just for example how नमबर थ्री clear no use आ गया है no कह था मैंने उसके बाद just फिलप आ गी है तो आएंजी लगेगा नमबर फाइव subject subject के रूप में subject किस पे फिर आ गया helping verb तो क्या लग जाएगा ing ing जैसे example dance is good exercise helping verb आ गया इससे पहले fill up आ गी कुछ भी लिख सकतो यहां पे dancing is a good exercise playing is a good exercise swimming is a good exercise कुछ भी आ सकता है यहां पे clear now see number six object object के रूप में ing का use subject होगा कुछ उसके बाद helping verb होगा उसके बाद जो आएगा तो क्या होगा ing लगेगा like like next sentence देखे I like dance क्या आएगा playing dancing कुछ भी लगा सकते है clear number seven prepositions के बाद भी और पहले भी क्या लगता है ing जी अगर कोई fill up आ गई है उस fill up के या तो पहले कोई prepositions आ गई है या उसके बाद में कोई prepositions दे रखी है तो क्या आएगा यहां पे ing वाला word आएगा clear now c number eight अगर मैं busy रहूंगी तो enjoy करूंगी saw to found क्योंकि मैं love करती हूं like भी करती हूं का उल्टा किसका उल्टा love का hate like का dislike अपने mind से avoid करूंगी yes suggest करके worthy बन जाएं तो जिन sentences में यह words आएंगे तो वहां पे क्या लगेगा ing clear clear जिन sentences में यह words आएंगे वहां sentences में ing लगता है clear now we can discuss few sentences see sentence number one stop stop आ गया है तो क्या का था stop आए और उसके बाद कुछ हो तो क्या लगता है ing वहला stop writing clear here the film has a dash ending क्या आएगा यहां पे कौन सा रूल अप्लाई हो रहा है यहां पे subject आ गया है helping verb आ गया उसके पाद object object आ गया है fighting ing आ गया I hear my friend dash for help क्या आ गया यह preposition preposition clear तो क्या आएगा having cried to cry crying cried क्या आएगा crying he will not dash again he will not subject भी आ गया है helping verb आ गया क्या आएगा object object क्या आएगा तो इस पे ing coming clear now dash is a natural art subject के रूप में आ गया क्या लगेगा ing paint to paint painting painted तो यह आपको देखके लगेगा कि यहां just fill up के बाद helping verb और object तो subject भनने है fill करने हमने तो क्या आएगा ing painting now number six run dash runs the health subject आ गया है drink to drink drinking drunk subject के बाद आ गया सारा तो क्या आएगा drinking he used dash in his youth in आ गया in आ गया in क्या है preposition तो क्या आएगा smoking clear number eight number eight dance is injurious to health क्या आएगा smoke smoking to smoke subject के बाद is आ गया क्या आएगा smoking clear इस तरह के related और भी कही sentences है तो मैंने seven to eight आपको दे दी है तक कि आपको tips हैं जो वो clear हो जाएं okay thank you and if you like my rules my tricks my tips please please subscribe my channel and see my complete video with your friends and share my video with your friends if you have any query then message me comment me I will reply thank you